हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड में हम लोग अभी स्टार्ट करने वाले हैं CSS, ठीक है। तो जिसका यूज़ करके हम लोग हमारे वेब पेज को काफ़ी अट्रैक्टिव और डिज़ाइनफुल बना सकते हैं। तो इस एपिसोड में हम लोग देखने वाले हैं CSS का overview और उसके अंदर हम लोग देखेंगे स्टाइल एट्रीब्यूट और Color property, तो आपको थोड़ा आइडिया आएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर ज़रूर फॉलो करना है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे मैं एक्स्ट्रा कंटेंट software development के रिलेटेड पोस्ट करता रहता हूँ, तो वो चीज़ें भी आपको काफ़ी हेल्प करेगी, ठीक है। उसी तरीके से अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे होंगे, लाइक जैसे विंडोज़ कमांड है या फिर VS Code है, अगर आपको HTML ही नहीं आता है तो आप स्टार्टिंग से भी शुरू कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे पहली बात तो कोई शॉर्टकट नहीं है, आपको सब वीडियो वन बाय वन देखना है, प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहली बात तो what is CSS, ठीक है। CSS का फुल फॉर्म है cascading style sheet is a style sheet language use for design the web page. मतलब हमारे HTML जो पेज है उसको हम लोग को डिज़ाइन करना होगा, मतलब उसके अंदर हम लोग को कलर्स डालने हैं, फिर एलिमेंट्स हम लोग को सेट करना है, बराबर, ठीक है। अभी उसकी हम लोग हाइट भी थोड़ी कम ज़्यादा करनी है, या फिर आप अभी मोबाइल के अंदर कैसा व्यू दिखेगा, अगर आपके वेबसाइट जो है वो कंप्यूटर के अंदर कैसे दिखेगी, तो वो सब हम लोग डिज़ाइन मैनेज कर सकते हैं किसके अंदर, तो वो मैनेज कर सकते हैं हम लोग CSS के अंदर, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट चलते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसके अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूँ स्टाइल एट्रीब्यूट। तो जैसे HTML के अंदर हम लोगों ने अभी तो बहुत सारे एट्रीब्यूट देखे, ठीक है। उसी तरीके से अगर आपको CSS अप्लाई करना है तो उसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे स्टाइल एट्रीब्यूट, ठीक है फ्रेंड्स। और अभी हम लोग देखने वाले हैं Color एट्रीब्यूट। तो फ्रेंड्स, Color एट्रीब्यूट के अंदर पहले तो आता है उसका नाम, मतलब हम लोग को जो भी प्रॉपर्टी अप्लाई करना है वो प्रॉपर्टी का पहले आएगा नाम, फिर कॉलन करके वैल्यू देना है, फिर जैसे ही वैल्यू ख़त्म हो जाती है सेमी कॉलन और डबल कोट आपको क्लोज कर देना है, ठीक है। तो हम लोग बेसिकली CSS कैसे लिखते हैं, तो सबसे पहले style equal to double quote में प्रॉपर्टी, फिर कॉलन करके वैल्यू, ठीक है, फिर सेमी कॉलन लगाना मत भूलना। तो फ्रेंड्स, CSS अप्लाई करने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन ये सबसे बेसिक तरीका है जो मैं फ़िलहाल अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है तो इसलिए मैं अभी आपको खाली बेसिक बता रहा हूँ। तो आगे के एपिसोड में हम लोग सब कुछ इसको डीपली कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, हम लोग इसमें देख रहे हैं Color प्रॉपर्टी।
तो जो वैल्यू है कलर की मैंने फ़िलहाल यहाँ पे लिखा है रेड, ठीक है। तो आप कलर यूजिंग नेम भी अप्लाई कर सकते हो, तो मतलब आप कलर का नाम लिखो रेड, ब्लू, ठीक है, जो भी लिखना हो आप लिख सकते हो। जो कलर आपको चाहिए वो कलर का नाम लिखो तो भी वो कलर अप्लाई हो जाएगा। लेकिन उसी तरीके से बाकी सारे वेज भी है जिसका यूज़ करके हम लोग कलर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा वे है आर जी बी, आर मतलब रेड, जी मतलब ग्रीन, बी मतलब ब्लू, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे उसकी वैल्यू दी है 255। तो ये जो वैल्यू है वो 0 से लेके 255 तक जाती है, ठीक है, इतना याद रखो। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, जो आर है मतलब रेड, उसका जो नंबर है वो लास्ट वाला मतलब 25, मतलब रेड कलर सबसे ज़्यादा मैंने कर दिया और बाकी सब 0। मतलब ये जो पूरा जो स्टेटमेंट है वो क्या करेगा, in short red colour apply करके दे देगा, ठीक है। अभी हम लोग नेक्स्ट देखते हैं हेक्सा कोड, इसको बोलते हैं हेक्सा कोड। तो फ्रेंड इसमें पहले आता है हैश और उसके बाद आता है अल्फ़ाबेट और नंबर का कॉम्बिनेशन करके कलर बनता है, ठीक है। फिलहाल अभी इतना याद रखो, हम लोग को ये नंबर्स कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सोचोगे कि फिर हम लोग कलर कैसे अप्लाई करेंगे, तो फ्रेंड्स उसके लिए हमारे पास क्या है, विजुअल स्टूडियो कोड, ठीक है। तो फ्रेंड उसके अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा। अभी हम लोग प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं तो आपको आइडिया आ जाएगा। तो फ्रेंड्स लास्ट मेथड देख लेते हैं एच एस एल, ठीक है। फ्रेंड्स ये थोड़ा लेटेस्ट है, इसके अंदर भी तीन एट्रीब्यूट्स आते हैं, सॉरी तीन वैल्यू आते हैं, फर्स्ट ये, फिर ये वाली, फिर लाइटनेस, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग डायरेक्ट प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं तो आपको पूरा पूरा आइडिया आएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है वी एस कोड। तो friends V S code open करो, आपका फोल्डर ओपन करो और एक नई फाइल बना लो। तो इसको मैं नाम दे देता हूँ colour dot H T M L और ये पिछली फाइल को क्लोज कर देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग H T M L head ये सब ज़रूरी, ठीक है, वो पहले हम लोग लिख देते हैं। इसको हम लोग लिख देते हैं कलर, बॉडी के अंदर मैं अभी फ़िलहाल लिख देता हूँ एच वन, तो आपको थोड़ा टेक्स्ट बड़ा दिखेगा, हेलो वर्ल्ड, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग जो स्टाइल एट्रीब्यूट है वो हम लोग वेब पेज के जो एच टी एम एल के टैग है, हम लोग कोई भी टैग के अंदर colour attribute sorry style attribute use कर सकते हैं, ठीक है। तो वो कैसे, तो वो अभी आपको दिखाता हूँ मैं। मैं पहले आपको कोडिंग जूम कर देता हूँ तो फिर आपको प्रॉपर दिखेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो एच वन के अंदर स्टाइल इक्वल टू अभी क्या लिखना है आपको, प्रॉपर्टी, ठीक है। तो प्रॉपर्टी का नाम क्या है, सी ओ एल ओ आर, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप जैसे ही कलर लिखोगे, सी ओ एल ओ भी लिखोगे तो यहाँ पे सजेशंस आना चालू हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप यहाँ से भी डायरेक्टली ऐसे चूज़ कर सकते हो या फिर पूरा लिखो तो भी वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे सिलेक्शन आता है इंटर प्रेस कर दो। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने बोला कि हम लोग अभी क्या यूज़ करने वाले हैं विजुअल स्टूडियो कोड, तो उसके अंदर आप देख सकते हो कि ऑलरेडी उसने सब कुछ सजेशन देना चालू कर दिया, ठीक है। तो आपको जो भी कलर चाहिए आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो फ्रेंड्स। इसलिए विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ करना ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि वो हमारा काम आसान कर देता है। तो फ्रेंड्स अभी ये सब कलर आप याद रखोगे तो उसका कुछ मीनिंग नहीं, ठीक है। तो हम लोग इसलिए यूज़ करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड, ठीक है फ्रेंड्स। अभी मैं यहाँ पे लिखता हूँ रेड, जो पहली मेथड है जिसमें हम लोग नाम लिख सकते हैं, ठीक है। मैंने इतना लिखा, अभी मैं राइट क्लिक करके इसको आपको रन करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स अभी मैं इसको जूम कर देता हूँ। जूम करने के लिए कंट्रोल प्लस और वही शॉर्टकट की है विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर भी, ठीक है। तो आप अभी देख सकते हो हमारा सर्वर स्टार्ट हो गया, ठीक है। और हमारी फाइल का नाम Color dot H T M L और उसके अंदर एच वन टैग जिसको हम लोगों ने कलर दिया है रेड, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इस तरीके से भी कलर दे सकते हो, ठीक है। तो ये फर्स्ट मेथड होगी, ठीक है। अभी दूसरी मेथड क्या है, तो वो है हेक्सा कोड, ठीक है। तो हेक्सा कोड के अंदर वो स्टार्ट होता है हैश से, ठीक है। तो आपको हैश लिखना है, उसके बाद कलर कोड, जैसे आप एफ प्रेस करोगे वो यहाँ पे सजेशन दे रहा है। तो पहले मैं पहले इसको चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो अगर सिक्स टाइम एफ होगा उसका मीनिंग वो वाइट कलर हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं ब्राउज़र में जाता हूँ तो कुछ भी नहीं दिख रहा है, क्यों? क्योंकि वो वाइट हो गया है। तो फ्रेंड्स अभी आपको क्या करना है, सिंपल इसके ऊपर माउस लेके जाओ। तो आप जैसे ही माउस लेके जाओगे विजुअल कोड आपको ये पॉपअप ओपन करके देगा और जिसके अंदर आपको जो भी कलर चाहिए वो कलर आप बना सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे कोड भी वो दिखाएगा। तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि हम लोग को जो कलर है या फिर जो कोड है वो याद रखने की ज़रूरत नहीं, क्यों? क्योंकि वो सब कुछ हमको यहाँ से मिल ही जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं अभी इसको सेट कर देता हूँ ब्लू, ठीक है। आप यहाँ से कलर थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे सिलेक्ट हो जाता है, माउस को बाहर लेके जाओ तो वो कलर यहाँ पे सेट हो गया और यहाँ पे आपको डेमो भी दिखाएगा, ठीक है। ये चेक बॉक्स के अंदर तो वो कौन सा कलर है, ब्लू। तो ब्राउज़र के अंदर जाते हैं तो फ्रेंड्स हो गया ब्लू। तो इस तरीके से हम लोग हेक्सा कोड भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट जो कलर का टाइप है तो वो है आर जी बी, ठीक है। तो फ्रेंड मैं जैसे आर जी बी प्रेस करूँगा, यहाँ पे सजेशन आना चालू हो गया। उसको सिलेक्ट करो माउस से या फिर कीबोर्ड से और इंटर प्रेस कर दो, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वो सजेशन दे रहा है कि जो पहली फील्ड है वहाँ पे आपको क्या करना है, तो रेड का जो नंबर है वो पास करना है, दूसरी फील्ड में ग्रीन और तीसरी फील्ड में ब्लू, ठीक है। ये खाली अभी सजेशन दे रहा है। तो आप जैसे इसके ऊपर माउस लेके जाओगे तो यहाँ पे फिर से आपको जो भी कलर चाहिए वो आप चूज़ कर सकते हो और ये जो कोड है वो ऑटोमेटिकली बना दे रहा है, ठीक है। तो मैं इसको पहले जो अंदर का जो कंटेंट है ये मैं निकाल देता हूँ आर जी बी और इसके अंदर two five five zero zero save करते हैं। तो फ्रेंड मैंने जैसे बोला कि जो पहला आर्गूमेंट होता है वो रेड, ठीक है, और रेड मतलब कि जीरो से लेके टू फाइव फाइव, तो जो रेड वाला है वो सबसे ज़्यादा है इसलिए वो रेड दिखा रहा है, ठीक है। अभी मैं उसके ऊपर माउस लेके जाता हूँ और यहाँ से मैं उसको ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप जैसे ही यहाँ पे सिलेक्ट करोगे और वो आपको यहाँ पे नंबर्स दिखाना चालू कर देगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ग्रीन कलर के अंदर फ़िलहाल अभी जो रेड है वो थर्टी पॉइंट है और जो ग्रीन है वो टू फाइव फाइव और जो लास्ट वाला ब्लू है वो ज़ीरो है, ठीक है। तो ये कलर कॉम्बिनेशन से अभी फ़िलहाल ग्रीन बन गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो सेव करो, ब्राउज़र में जाते हैं रंग। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसके अंदर अभी ग्रीन हो गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आपको सिंपल इसके ऊपर माउस लेके जाना है, सिलेक्ट करो जो भी कलर चाहिए, डार्क ग्रीन करना है तो भी कर सकते हो, ठीक है। सेव करो, ब्राउज़र के अंदर जाओ, रिफ्लेक्ट आ गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आप आ, कलर अप्लाई कर सकते हो यूजिंग आर जी बी। अभी जो लास्ट वाला बचा मैं इसको निकाल देता हूँ एच एस एल, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके अंदर भी तीन वैल्यू आती है, ठीक है। तो फर्स्ट है, मैं अभी फ़िलहाल ज़ीरो ज़ीरो लिख देता हूँ, सेव करते हैं। और अभी मैं इसके ऊपर माउस लेके जाता हूँ तो अभी मैं इसे इसको आ, फिर से ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पे चूज़ करो ब्लू, मतलब आप यहाँ से माउस से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। और ये बार को भी आप मूव कर सकते हो सिलेक्ट हो गया कलर। अभी बाहर माउस लेके जाओ, फिर इसको सेव करो और ब्राउज़र के अंदर जाओ तो ब्लू कलर हो गया। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से चारों मेथड का यूज़ करके आप कलर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड इसमें से मैं आपको बताना चाहता हूँ जो सबसे ज़्यादा मेथड यूज़ होती है वो जनरली यूज़ करते हैं सब हेक्सा कोड, ठीक है। तो फ्रेंड्स वो फ़िलहाल तो कोई याद नहीं रखता है, लेकिन वो शॉर्ट और सिंपल होता है, इसलिए सब लोग उसको जनरली यूज़ करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हम लोग कलर चेंज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मैं आपको इसमें और एक चीज़ बताना चाहता हूँ जिसमें हम लोगों ने लास्ट एपिसोड में देखा था कि डेवलपर टूल, ठीक है। तो डेवलपर टूल के अंदर भी हम लोग कलर चेंज कर सकते हैं, मतलब टेस्टिंग कर सकते हैं। लाइक जैसे अभी गए यहाँ पे और ये जो बॉक्स है उस पर आपको क्लिक करना है और वहाँ से भी आप कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं अभी इसको फ़िलहाल ग्रीन कर देता हूँ और इसको बाहर में क्लिक करता हूँ, या फिर आप कहीं पे भी क्लिक करो, ठीक है फ्रेंड्स। हम्म, यहाँ पे क्लिक कर दो। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो आर जी बी फॉर्म है यहाँ से कॉपी करके हम लोग अभी जाते हैं हमारे विजुअल कोड के अंदर और मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। सेव करते हैं तो वो अभी क्या हो गया, तो वो बन गया हमारा, अभी यहाँ पे कोमा लगाना रह गया, ठीक है। सेव करते हैं तो फ्रेंड्स ये ग्रीन हो गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसीलिए हम लोग यूज़ करते हैं डेवलपर टूल। तो अभी development के टाइम पे डिज़ाइनर लोग क्या करते हैं, तो वो यहाँ से पहले कलर सेट करते हैं, ठीक है। तो मैं अभी हेक्सा कोड सेट करता हूँ, hash zero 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 zero, six time zero मतलब वो ब्लैक कलर हो जाता है, ठीक है। अब ये कलर देने के बाद यहाँ पे बॉक्स है उस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कलर आना चालू हो गया। तो फ्रेंड्स अभी मैं फ़िलहाल ये स्काई कलर चूज़ करता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे तुरंत कोड चेंज हो जाएगा। तो ये कोड आप कॉपी करो और यहाँ पे आप उसको पेस्ट कर सकते हो। पेस्ट कर दो, सेव कर दो, तो यहाँ पे भी चेंज हो गया, ठीक है। तो फ्रेंड इस तरीके से यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट आ गया। तो फ्रेंड software development के दौरान जो हम लोग वेब पेज डिज़ाइन करते हैं तो वो क्या करते हैं, तो वो यहाँ पे कलर अप्लाई करेंगे, फिर यहाँ पे देखेंगे, फिर यहाँ पे कलर अप्लाई करेंगे, फिर यहाँ पे देखेंगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इसमें टाइम वेस्ट होता है, इसलिए जो भी कलर चूज़ करना है, ठीक है, तो वो पहले यहाँ पर ही डेवलपर टूल ओपन करके यहाँ पर ही सब कुछ फाइनलाइज कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे फाइनलाइज होने के बाद वो यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। कॉपी और पेस्ट ही करना होता है, तो वो फाइनल आउटपुट हम लोग को यहाँ पे मिल जाएगा, जिसका यूज़ करके हम लोग हमारा टाइम भी बचा सकते हैं, इसलिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, डेवलपर टूल, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको पिछला एपिसोड इसके लिए ज़रूर ज़रूर देखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको खाली कोडिंग नहीं सिखाने वाला हूँ, मैं आपको सिखाने वाला हूँ software development, ठीक है। तो फ्रेंड उसके अंदर तो हम लोग खास करके ये सारे टूल यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग अभी ने तो फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने क्या देखा, तो स्टाइल एट्रीब्यूट, Color और CSS कैसे अप्लाई करते हैं और डेवलपर टूल के अंदर आप किस तरीके से चेंज कर सकते हो। इसमें एक चीज़ मैं आपको फिर से बताना चाहता हूँ, जो विजुअल स्टूडियो कोड है उसके अंदर आपको Color चेंज करना है तो माउस ऐसे उसके ऊपर लेके जाना होता है, ठीक है। फिर उसके बाद ये बॉक्स ओपन होता है, लेकिन ब्राउज़र के अंदर आपको ये जो बॉक्स है सजेशन वाला उस पर क्लिक करना पड़ेगा, उसके बाद ही आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही। अभी आपको क्या करना है, ये जो मैंने अभी सब कुछ सीखा है उस पर प्रैक्टिस करो और आपने जो वेब पेज बनाया होगा उसके अंदर आपको Color एट्रीब्यूट का यूज़ करके सब पे Color अप्लाई करना है, ठीक है। Thank you.